नमस्कार, NWI में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ पंकज यादव। अंबानी और पीरामल परिवार में खुशियों का माहौल है। दरअसल बिजनेसमैन टाइकोन मुकेश अंबानी और नीता अंबानी की बेटी ईशा अंबानी पीरामल ने जुड़वा बच्चों को जन्म दिया है। ईशा और आनंद पीरामल ने 19 नवंबर 2022 को एक बेटे और एक बेटी का स्वागत किया है। अंबानी और पीरामल फैमिली की ओर से जारी किए गए बयान के मुताबिक ईशा और आनंद ने दो बच्चों का स्वागत किया है। बयान में बच्चों के नाम भी बताए गए हैं। कपल ने अपने बेटे का नाम कृष्णा और बेटी का नाम आध्या रखा है। बयान में यह भी कहा गया है कि मां और दोनों बच्चे बिल्कुल ठीक हैं। जानकारी के लिए बता दें कि मुकेश अंबानी और नीता अंबानी की बेटी ईशा अंबानी की शादी 12 दिसंबर 2018 को उद्योगपति आनंद पीरामल से हुई थी। ये शादी उस साल की सबसे हाई प्रोफाइल शादी थी। शादी के प्री वेडिंग रस्मों का आयोजन राजस्थान के उदयपुर में किया गया था। सितंबर 2018 में ईशा अंबानी और आनंद पीरामल ने इटली में सगाई की थी और उसी साल दोनों 12 दिसंबर 2018 को शादी के पवित्र बंधन में बंध गए थे। ईशा और आनंद की शादी मुकेश अंबानी के मुंबई स्थित घर एंटीलिया में हुई थी। इस शादी पर मुकेश अंबानी ने 100 मिलियन डॉलर यानी कि 720 करोड़ रुपए खर्च किए थे। आनंद पीरामल की बात करें तो वो भी श्री राम ग्रुप और पीरामल ग्रुप के मालिक और बिजनेसमैन अजय पीरामल के बेटे हैं। 30 देशों में पीरामल ग्रुप की ब्रांच है। ये group pharma, financial service, real estate और ग्लास पैकेजिंग के कारोबार करते हैं। फिलहाल हम भी ईशा और आनंद को उनके बेटे और बेटी के लिए बधाई देते हैं। मेरे साथ फिलहाल इतना ही।